नजगार आप देख रहे हैं नेशन न्यूज मैं हूँ अभाय प्रियदर सी सिम्डी बक्तियारपूर बिधान सब अच्छेट से एल्जीप से सैंजय कुमार सिंग को सेंबल मुल चुका है और एल्जीप के टिकट से इस बार चुनाब मैदान में हैं हर साथ बात करने के बिलास पासवान जी हमारे पार्टी के संस्ताफक थे और उनके जाने से पार्टी में एक सुनिता हो गई है लेकिन उनका असिरवाद हम लों के साथ है और इस बिधान सबाद चुनाब में उनके असिरवाद से उनके कर्म से हम लोग जो है सो चुनाब मैदान में जा रहे है और राम बिलास पास्वान जी हमलों के साथ हैं वो भले उनका सरीर जो है सो नहीं है लेकिन वो हमलों के साथ हैं भावनात्मक रूप से जुरे हुए हैं और हमलों को जो है सो इस एलेक्शन में बहुत मदद करेंगे बीजेपी ने चिराग पास्वान को बोट कटवा नेता बता दिया है इस पे काफी बवाल भी हुआ आप लोग के समर्थर में राज़त भी बहुत थारी बात आप इसको कि करा हैं अगर्णों कि उन्होंने मुझे सिम्री बकतियार पूर से लोग जनसक्ति पाटी का जो हैसो उमिदवार बनाया है और जहां तक बीजेपी में कोन लोग हैं जो कि हमारे पाटी को भौट कटवा काते हैं और ये लड़ाई तो सिम्री भक्तियापूर में पता चलेगा कि हम भोटकटवा हैं कि एक नमबर का पाटी हैं वहाँ पर हमारे पाटी से गए हुए केसर जी के लड़के को जो है सो दे दिया गया टिकट आर्जेटी से तो बहुत गोरेस में नहीं है और दूसरी बाद जो मुकेश शाहिनी जी आए हुए है तो देखते हैं अब उनसे लड़ाई है तो देख रहे हैं हमारे चेतर में वह दोनों पाटी जो है सो कहीं नहीं है हम मेरे सामने में जो मेरा पाटी का जो वहां पर और और जो भी है वहां से हमारे संसत के सरजी है और इससे पिछले वाले चुनों में भी जो है सो लोचपा को वहां पर काफी अच्छा भोटा आया था इसलिए हमारे यहां कंटेस्ट नहीं है और हम लोग जो है सो बड़ी आसानी से जिद्धा करेंगे जितेंगे वहां की जनता जो है सो हमको बहुत प्यार करती है और जनता का पूरा समर्थन सभी जाती के लोग सभी धर्म के लोग हमको जैसो समर्थन करते हैं और बहुत ही दिल से जो है सो हमें प्यार करते हैं ये थे हमारे साथ संजे कुमार सिंग जो की लोजपा के टिकट से इस बार चुनावी मैदान में हैं और इन्होंने साफ कहा है कि कोई भी हमारे सामने रेस में नहीं है चाहे गठवंदन हो या फिर NDA की बात ही छोड़ दीजिए खबर से अपडेट रहने के लिए बने रहे हैं और देखते रहे हैं देशनी नवसकार